Hello everyone, so welcome back to another video. So guys, ये वॉइस आप बड़े दिनों बाद सुन रहे होंगे। आप सब बड़ी देर से कंप्लेन कर रहे थे कि सर लेक्चर नहीं आ रहा, सर बहुत डिले आप कर रहे हो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यार उसके लिए मैं एक सॉरी बोलता हूँ आप सबको यार, एक कुछ पर्सनल रीजंस के कारण मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल रहा था आपके लिए लेक्चर प्रिपेयर करना। लेकिन अब मैं आपको गारंटी देता हूँ कि अब सारे के सारे लेक्चर्स आपके रेगुलर आएंगे। देखो यार, बाकी अगर मैं कोर्स की बात करूं, कोर्स प्रॉपर्ली हमारा उधर चल रहा था, उधर मैंने कोई डिले नहीं किया। उधर जैसे जैसे हमारी टीम आपकी टेस्ट सीरीज प्रोवाइड कर रही थी, टीम आपको प्रॉपर्ली उधर पीडीएफ प्रोवाइड कर रही थी, ठीक है। बाकी लेक्चर्स भी जो बाकी टीम है वो भी आपको उधर प्रोवाइड कर रही थी। बस एक मेरे एंड से थोड़ा सा डिले हो गया था, अब ये डिले नहीं होगा, ये मेरी गारंटी है। तो गाइस एक बार ना हम सिलेबस की ओर देख लेते हैं। आप सबने जैसे वीडियो का टाइटल पढ़ लिया, आज से हम अपना करने जा रहे हैं topic that the profit and loss, ठीक है। आज हमारा टॉपिक स्टार्ट होएगा प्रॉफिट एंड लॉस, बिल्कुल बेसिक लेवल से, बिल्कुल जीरो लेवल से, बिल्कुल इस तरह से करवाया जाएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम ये टॉपिक पढ़ रहे हो तो आपको भी आसानी से समझ आ जाए। तो गाइस अगर हम बात करें अभी तक हमने इसमें से कौन कौन से टॉपिक डिस्कस कर लिए हैं, तो सबसे पहले अगर हम बात करें, हमने हमने डैट सर परसेंटेज कर लिया है, सर एवरेज कर लिया है, सर हमने टाइम एंड वर्क कर लिया है, सर हमने स्पीड डिस्टेंस टाइम कर लिया है, सर प्रॉब्लम्स ऑन ट्रेन कर लिया है, सर उसके बाद बोट एंड स्ट्रीम कर लिया है। सर ये ये कुछ ऐसे टॉपिक है जो हम कवर कर चुके हैं, ठीक है। परसेंटेज को टिक मार दूं, एवरेज को टिक मार दूं, सर टाइम एंड वर्क को टिक मार दूं, ठीक है। अब प्रॉफिट एंड लॉस भी आज से हमारा स्टार्ट हो चुका है। बाकी यार रीजनिंग की बात करूं, रीजनिंग तो हमारी प्रॉपर्ली कंप्लीट है। ऐप पे अगर आप देख सकते हो, ऐप पे प्रॉपर्ली सारे सारे टॉपिक्स मैंने करवा दिए हुए हैं। कोई भी चेंज आएगा सिलेबस में वो आपको मैं चेंज करवा दूंगा, ये मेरी गारंटी है। आपको फिर से कोई कोर्स परचेज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो गाइस बात करते हैं आज का topic that is profit and loss, ठीक है। फायदा एंड नुकसान, कितना फायदा हुआ तो कितना नुकसान हुआ, बिल्कुल बेसिक लेवल से आज लेक्चर नंबर वन में सीखेंगे क्या है ये, ठीक है। उससे पहले मैं आप सबको बता दूं, अगर आप हमारे साथ सिंपली एंड सिंपली ऑफलाइन जुड़ना चाहते हो, आपको हमारे ऑफलाइन सेंटर पे विजिट करना पड़ेगा जो कि है कुंजवानी में, अब Bank of Baroda adjoining Red Chief showroom Kunjwani Jammu. ये गिवन नंबर है हमारे that is seven eight eight nine seven six six zero three three और nine one zero three double seven triple nine seven. इन नंबर्स पे कॉल करके आपकी कोई भी क्वेरी आप उसको सॉर्ट आउट कर सकते हो। ये आप अपनी क्वेरीज इधर पूछ सकते हो कि हाँ सर ये कोर्स में क्या रहेगा, सर कोर्स का ड्यूरेशन क्या रहेगी, सर कोर्स की क्या फी रहेगी, प्रॉपरली आपको इधर गाइड कर दिया जाएगा। बाकी आप सबको बता दूं that JKP Constable का अगर आप हमारे साथ ऑनलाइन जुड़ना चाहते हो, जिसमें आपके रिकॉर्डेड लेक्चर्स रहते हैं, कंप्लीट सिलेबस करवाया जाएगा, साथ में ही उसके पीडीएफ लेक्चर्स, पीडीएफ मटेरियल, उसके साथ में आपको मैं बता दूं that practice sheets and mock test उधर कंडक्ट कराए जाते हैं, जो कि आपको सिंपली एंड सिंपली 600 700 के नॉमिनल चार्जेस में मिल जाएंगे। इसमें आपको फिर से कुछ पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। कोई भी अगर सिलेबस में चेंज आता है तो वो वो भी आप जाके हमारे ले सकते हो। सिंपली आपने IG CLASSES के ऐप पे विजिट करना है और IG CLASSES का ऐप आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसका फाइव स्टार भी रेट करना है। ये आप सबका टास्क रहेगा आज की वीडियो का, ठीक है गाइस।
चलो सर बात करते हैं आज का टॉपिक। सर आज का टॉपिक है that is your profit and loss. तो सर प्रॉफिट एंड लॉस, जैसे कि यार आप सब जानते हो, फायदा एंड नुकसान, ठीक है। अब आप कोई बिजनेस सेटअप करते हो, कोई बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो, सर क्यों स्टार्ट कर रहे हो? To earn a profit sir, to earn a income, ठीक है। अब कभी कभार लॉस भी झेलना पड़ता है, कभी कभार नुकसान भी झेलना पड़ता है। क्या पता कोई पीस डंप हो चुका हो, क्या पता कोई चीज एक्सपायर हो चुका हो, तो वो लॉस भी हम इसमें पढ़ेंगे। तो सर पहले ना कुछ बेसिक टर्म्स डिस्कस करते हैं। सर बेसिक टर्म्स में क्या आता है, सबसे पहले हम बात करते हैं सर, एक होता है सीपी, जिसको फुल फॉर्म में बोला जाता है कॉस्ट प्राइस, जिसको फुल फॉर्म में क्या बोला जाता है सर? Cost price. सर उसके बाद होता है selling price. Sir selling price को क्या बोला जाता है? एसपी। सेलिंग प्राइस को क्या बोला जाता है सर? एसपी। सर उसके बाद आता है प्रॉफिट। सर उसके बाद आता है लॉस। ये कुछ बेसिक टर्म्स हैं जो हम इधर डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो यार सबसे पहले ना एक चीज एक को मैं डिस्कस करना भूल गया सर, ये जो लेक्चर सीरीज है ये कितनी चलेगी सर, प्रॉफिट एंड लॉस में आप कितने लेक्चर्स बनाओगे, मैं आपको हर पहले लेक्चर में ही बता देता हूं। ध्यान से सुनना, जो प्रॉफिट एंड लॉस है ना, इसमें मैंने जो डिसाइड किया है वो हम आपको बता दें डैट हमारे तीन लेक्चर्स आएंगे, तीन लेक्चर्स आएंगे कंसेप्ट के ऊपर। तीन लेक्चर्स किसके ऊपर आएंगे? इस कंसेप्ट के ऊपर आएंगे, that is your profit and loss. Sir इसी टॉपिक में ना हमने टॉपिक पढ़ना है डिस्काउंट, इसी टॉपिक के साथ हम पढ़ेंगे डिस्काउंट। सर डिस्काउंट के ऊपर भी दो लेक्चर्स आएंगे, डिस्काउंट के ऊपर भी दो लेक्चर्स आएंगे। कहने का मतलब ये है आपको टोटल फाइव लेक्चर्स मिलने वाले हैं प्रॉफिट एंड लॉस के, जिसमें डिस्काउंट भी हम कवर करवाएंगे। डिस्काउंट में सक्सेसिव डिस्काउंट, डिस्काउंट के जितने क्वेश्चन बनते हैं एमपी के रिलेटेड, वो सारे के सारे मैं आपको इधर कवर करवाऊंगा। ये मेरी गारंटी है, ठीक है। पांच लेक्चर में ये वाला टॉपिक भी कवर हो जाएगा, ठीक है। तो अब बात करते हैं गाइस, एक हमारा होता है कॉस्ट प्राइस सर, एक हमारा होता है that is selling price sir, एक हमारा होता है that is your profit sir, एक हमारा होता है लॉस। सर कॉस्ट प्राइस क्या होता है? सर कॉस्ट प्राइस एक ऐसा प्राइस है सर, एक ऐसी कीमत है जिसमें बताया जाता है आपको लागत कितनी लगी, आपको वो प्रोडक्ट कितने का पड़ा है, that is known as cost price. कितने की लागत पड़ी है उसको क्या बोलते हैं सर? कॉस्ट प्राइस बोलते हैं। तो सर उसके बाद अगर हम बात करें selling price, sir selling price एक ऐसा प्राइस है जितने में आप बेचते हो। देखो यार एक चीज ध्यान में रखना, कॉस्ट प्राइस ना कोई भी प्रोडक्ट का जो होगा ना वो कांस्टेंट रहेगा, कॉस्ट प्राइस नहीं चेंज होता। कॉस्ट प्राइस ना किसी भी प्रोडक्ट का चेंज नहीं होता। क्यों? फॉर एग्जाम्पल मेरे सामने ना मेरा फोन पड़ा हुआ है, मेरा मोबाइल फोन पड़ा हुआ है, जितने का मैं लूंगा उतने का ही पड़ेगा। लेकिन सेलिंग प्राइस मेरे मूड के ऊपर डिपेंड करता है। यार आज मैंने ना इस फोन को बेच के दस परसेंट कमाना है, यार इस फोन को बेच के ना मैंने एक परसेंट कमाना है, यार इस फोन को बेच के ना मैंने पांच परसेंट कमाना है, यार इस फोन को बेच के ना मेरी कॉस्ट ही पूरी हो जाए वही काफी है। समझ रहे हो?
कहने का मतलब ये है जो कॉस्ट प्राइस है that will be constant for every product. Cost price change नहीं होती, जितने का वो प्रोडक्ट मुझे पड़ेगा उतने का ही पड़ेगा। आप बोलो सौ रुपए का प्रोडक्ट पड़ा था, अब नब्बे का पड़ता है, ऐसा नहीं है, ठीक है। सेलिंग प्राइस क्या है सर? जितने का मैं इसको बेचूँगा, जितने का मैं सर इसको सेल करूँगा, ठीक है। That will be depend on my mood. Sir अब आपका मन कर रहा है सर इसमें कमाई करनी है तो मैं इसको डबल रेट में बेचूँगा। सर अब मेरा मन कर रहा है मैं इसमें अपनी कॉस्ट पूरी कर लूँ तो सर मैं सेम प्राइस में बेच दूँगा। तो सेलिंग प्राइस तो हमेशा एक तरह से फ्लक्चुएट करता रहेगा क्वेश्चन टू क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद सर बात करते हैं प्रॉफिट। सर अगर मैं बात करता हूं प्रॉफिट की, सर कब होगा आपको प्रॉफिट? अगर मैं बात करता हूं प्रॉफिट तो सर आपको प्रॉफिट कब होगा? सर प्रॉफिट तब होगा जब मेरी सेलिंग प्राइस जो है वो कॉस्ट प्राइस से बड़ी होगी। जब मेरी सेलिंग प्राइस जो है वो कॉस्ट प्राइस से बड़ी होगी तो उसको क्या बोलते हैं सर? प्रॉफिट का सिचुएशन बोलेंगे। देखो ये क्वेश्चन बन सकता है, ये क्वेश्चन भी बन सकता है कि what are the conditions, what will be the condition that the firm will earn a profit. मतलब किन कंडीशंस में आप कह सकते हो कि बिजनेस ने कमाई की है, किन कंडीशंस में आप कह सकते हो कि बिजनेस ने प्रॉफिट कमाया है, कौन सी कंडीशन में कहोगे सर? हम वो कहेंगे when the selling price is greater than a cost price. Sir मैंने दस रुपए की चीज ली थी, दस रुपए की चीज ली थी सर, जब मैं उसको बारह रुपए का बेचूँगा तो मैं कहूँगा I am in profit, तब मैं कहूँगा कि मैंने प्रॉफिट कमाया, तब मैं कहूँगा मुझे फायदा हुआ दो रुपए का, ठीक है। उधर ही अगर मैं बोलूं लॉस की कंडीशन क्या होगी सर, लॉस के कंडीशन में क्या होता है, cost price will be greater than selling price. Sir cost price will be greater than selling price will be the situation for your loss. जब आपको नुकसान होना है, नुकसान के टाइम पे सर हमारा ना कॉस्ट प्राइस बड़ा होता है as compare to the selling price. Example लेता हूं, जब मैं दस रुपए की चीज को आठ रुपए में बेचूँगा तो उसको मैं बोलूँगा सर मुझे लॉस हुआ। जब मैं दस रुपए की चीज को आठ रुपए में बेचूँगा, दस से कम में बेचूँगा तो उसको क्या बोलूँगा सर मुझे लॉस हुआ है। तो इधर से इसका फॉर्मूला बन जाता है। सिंपल सी एक चीज याद रखना, बड़े में से छोटा माइनस कर लो, that is your formula, SP minus CP और इसमें सीपी माइनस एसपी।
ठीक है, दैट इसका फॉर्मूला क्या बन गया, इधर हमने डिस्कस कर लिया सर, इसका फॉर्मूला बन गया SP minus CP। Sir loss का फॉर्मूला क्या बन गया, सीपी माइनस एसपी। ये अपने नोट्स में लिख लो यार, जब एग्जाम में आएगा ना आपको लेक्चर फिर से देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बाकी सब लेक्चर देख रहे होंगे और तुम सब रिवाइज कर रहे होगे, तुम सब मॉक टेस्ट दे रहे होगे, तुम सब प्रॉपर तैयारी कर रहे होगे। तो यही चीज है, इस टाइम को यूटिलाइज करो। ये जो आपको टाइम दिया गया है भगवान के द्वारा, jkssb के द्वारा या आपकी एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा, इसको बेस्ट इन बेस्ट यूटिलाइज करो। इससे बेस्ट टाइम कोई नहीं हो सकता जिसमें आप अपने आप को एक तरह से प्रिपेयर कर सकते हो, जो आपका बेस है उसको बना सकते हो। तो आप सबको यही सजेस्ट करूंगा, यूटिलाइज दिस टाइम वाइसली। ठीक है, तो ये आपके फॉर्मूले हैं। सर प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या हो गया, SP minus CP। Sir loss का फॉर्मूला क्या हो गया, सर सीपी माइनस एसपी। ये कुछ था बेसिक, ये कुछ था बेसिक। अब थोड़ा सा ना क्वेश्चन इसके ऊपर देखते हैं बेसिक बेसिक के, फिर उसके बाद मैं आपको एक और कंसेप्ट देता हूं उसमें। देखो यार, मैं हमेशा ना ट्राई करता हूँ यार हर एक चीज ना बेसिक से करवाऊं, ये ना हो यार एक आधा स्टूडेंट को भी समझना है। ठीक है, मैथ्स का ना एक डर होता है हर एक के स्टूडेंट, हर एक के मन में कि मुझसे ना मैथ्स नहीं निकलती, बाकी सब करवा लो, बाकी सब करवा लो, ठीक है, लेकिन मैथ्स नहीं निकलती, वो मैं डर दूर करना चाहता हूँ। ठीक है यार, होशियार बच्चों को तो हर कोई पढ़ा लेगा, होशियार बच्चों को तो हर कोई पास करवा देगा। मजा तब है तुम जब एक एवरेज, एक बिलो एवरेज स्टूडेंट से एक तरह से अपना पेपर निकलवा के दो, तो मैं वो चाहता हूँ सर। ठीक है, तो मैं चाहता हूं अगर आपके मन में कोई भी डर है ना, मैं उसको दूर कर दूं। तो इसलिए हर एक क्वेश्चन मैं बेसिक से करवाऊंगा, बिल्कुल Zero Level से कराऊंगा, बिल्कुल बच्चों की तरह कराऊंगा, फोर्थ फिफ्थ स्टैंडर्ड से करवाऊंगा। ठीक है, ये क्वेश्चन जो है ना फोर्थ फिफ्थ स्टैंडर्ड के लेवल का, मैं चाहता हूं बस आपका बेस बन जाए। देखो सर, अब आयशा है, बहुत प्यारा नाम है यार। Ayesha made a profit of rupees 395 on a pen she sold for rupees 6235। देखो यार, पहले ना जो चीज गिवन है ना वो लिख लेते। सब प्रॉफिट लिखा गया है, कितना लिखा गया है सर प्रॉफिट हमें 395। सर she sold लिखा है, सर सोल्ड क्या होता है? सर सोल्ड होता है selling price. Sir selling price कितना है? 6235। सर कह रहा है at what price did she buy it, मतलब हमने सर क्या निकालना है? Cost price. Sir cost price का फॉर्मूला, ठीक है, कॉस्ट प्राइस हमने निकालना है। सर पहले देखो प्रॉफिट का क्या फॉर्मूला होता है। सर अभी आपने पीछे लिखा प्रॉफिट का फॉर्मूला, सर प्रॉफिट का आपने फॉर्मूला बताया selling price minus cost price, बस इधर वैल्यू पुट कर दो यार। सर प्रॉफिट कितना है? 395। सर सेलिंग प्राइस कितना है? 6235। सर कॉस्ट प्राइस मुझे नहीं पता। सर ये माइनस हो रहा है, उधर आके प्लस हो जाएगा। सर सीपी कितना हो जाएगा? सर 6235 माइनस 395। क्लियर है?
क्लियर है कि नहीं ये बताओ पहले। सर कर लेते हैं जैसे 395 माइनस, इधर करता हूं 395 माइनस 5 में से 5 काटे 0, सर 13 में से 9 काटे 4, 61 में से 3 काटे, that is your 58। Sir 5840 is your answer. समझ आया कि नहीं आया? बिल्कुल बेसिक था, बिल्कुल जीरो था, बिल्कुल आसान था। आगे बताओ यार क्या है प्रॉफिट? ये तो बड़ा बेसिक है सर। प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है सर? प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है, अभी डिस्कस किया sir, SP minus CP. Sir SP है 105, सर सीपी है 85, सर दोनों को माइनस कर दो, 20 रुपए is your profit. Sir profit कितना आ गया? 20 रुपए। अगला देखो यार, देखो मैं हर एक ना कंसेप्ट जैसे जैसे हम लेवल आगे बढ़ाते हैं ना, जैसे जैसे क्वेश्चन आगे बढ़ाते हैं, मैं लेवल इंक्रीज कर देता हूँ। एक लेवल इसमें ना आप कह सकते हो एक लेवल थोड़ा सा ऊपर किया। क्या लेवल ऊपर किया सर? इसके ऊपर ना कोई एक्सपेंस लगा है। अब ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना मुन्ना, अगर आप कोई भी चीज खरीदते हो, फॉर एग्जाम्पल मैं एक एग्जाम्पल देता हूं, आपने ना एक सोफा खरीदा सर, सोफा खरीदा आपने फॉर एग्जाम्पल 30,000 का सर, उसके ऊपर ना ऑटो का खर्चा लग गया, कैरेज का खर्चा लग गया सर 1,000 रुपया, ठीक है। ध्यान से सुनना, अब आपकी एक बुआ आई, ठीक है, अच्छी वाली बुआ यार, बुरी वाली थोड़ी, सारी बुआ अच्छी होती हैं, ठीक है। तो अब बुआ आई, बुआ ने बोला बेटा कितने का लिया है सोफा, बहुत प्यारा है। अब आप क्या बोलोगे? आप क्या बोलोगे सर कितने का लिया सोफा? आप बोलोगे सर 30,000। तो मैं बता दूं वो गलत है। आपने बुआ को बताना है, बुआ मैंने सोफा ना 31,000 का लिया है। क्यों? क्योंकि यार बिना ऑटो के क्या तुम उसको घर में ला सकते थे सोफा? बिना खर्चा किए क्या तुम उसे घर पे ला सकते थे सोफा? तो इसलिए ये जो क्वेश्चन है ये कहते हैं यार CP is equal to, CP किसके बराबर है सर? सीपी हमारा कॉस्ट प्लस एक्सपेंस के बराबर है, कॉस्ट प्लस एक्सपेंस। ये बुआ वाली एग्जांपल दी है ना, ये नहीं अब आपको नहीं भूलेगी, ठीक है, अब नहीं आपको भूलेगा। तो यही चीज है, तो तभी मैं एग्जांपल दी है। देखो कहने का मतलब ये है हमारी कॉस्ट प्राइस किसके बराबर है सर? 5675 प्लस 453।
सॉरी, ठीक है, तो कॉस्ट प्राइस किसके बराबर है sir? Cost plus expense. Sir cost है हमारी 5675, सर एक्सपेंस है 453, सर प्लस कर लेते हैं, ये बन गया 8 12 10 11, सर 6128 is your cost price. 6128 is your cost price. Sir selling price किसके बराबर है? सर सेलिंग प्राइस 7265 के बराबर है। बाकी निकाल लो या प्रॉफिट, जल्दी से कमेंट में बताओ इसका आंसर। मैंने आपको सीपी भी बता दिया, आपको मैंने एसपी भी बता दिया, आपको मैंने कॉस्ट प्राइस भी बता दिया कितनी है सर, सेलिंग प्राइस भी बता दिया। अब जल्दी से बताओ कितना होगा हमारा प्रॉफिट। ठीक है सर, हमने क्या करना है, सिंपल माइनस करना है यार प्रॉफिट निकालने के लिए। 7265 माइनस 6128, ठीक है सर, कैरी कर लेते हैं, ये 5 सर ये 15 हो गया सर, 15 में से 8 काटे 7 सर, 5 में से 2 काटे 3 सर, 2 में से 1 काटे 1, 1 1 3 7 कहां पे दिख रहा है सर? ऑप्शन नंबर सी दिख रहा है, इसका करेक्ट आंसर सी ऑप्शन रहेगा। क्लियर है? आगे देखते हैं question number fourth, after using it few minute. ठीक है, इसका आंसर आप सब कमेंट सेक्शन में बताओगे। सर क्या है? सर कह रहा है सीपी है 3725, सर लॉस है 589, ठीक है, लॉस कितना है 589। सर लॉस का फॉर्मूला क्या होता है? सर लॉस का फॉर्मूला होता है CP minus SP. Sir loss है 589, सर सीपी है 3725 माइनस एसपी, सर माइनस हो जाके प्लस हो जाएगा, फिर ये प्लस हो जाके माइनस हो जाएगा। सर एसपी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? 3725 माइनस 589, कर दो माइनस है। सर 15 में से 9 काटे 6, ठीक है, 11 में से 8 काटे 3, सर 36 में से 5 काटे 31, सर 3136 इज योर आंसर। क्लियर है? अब लेवल इंक्रीज करें, आगे बढ़े, ठीक है, ये था बेसिक। अब नेक्स्ट कंसेप्ट की ओर चलते हैं। अगर क्वेश्चन आ जाए find the profit and loss percentage, profit and loss percentage निकालने को आ जाए, ठीक है, अब हमने निकालनी है percentage of profit and loss, ठीक है, क्या निकालना है सर? प्रॉफिट एंड लॉस की परसेंटेज। ध्यान से सुनना सर, प्रॉफिट निकालना आ गया जी सर, आपने इतने अच्छे तरीके से 4 क्वेश्चन भी करा दिए इसके। सर प्रॉफिट निकालने का आपने फॉर्मूला बताया selling price minus cost price. Sir loss निकाल लिया जी सर। सर लॉस निकालने का क्या फॉर्मूला बताया? Cost price minus selling price. Sir अब बताओ प्रॉफिट परसेंटेज का फॉर्मूला। सर अगर मुझे आ गया फाइंड द प्रॉफिट परसेंटेज, मुझे आ गया सर प्रॉफिट परसेंटेज निकालो, हमने परसेंटेज टॉपिक पढ़ा है, परसेंटेज टॉपिक में कैसे किया था सर? हमेशा ना परसेंटेज में जब भी कन्वर्ट करना है इंटू 100 करते हैं, तो इसका फॉर्मूला क्या आ जाएगा सर? प्रॉफिट अपॉन, याद रखना नीचे हमेशा इसके सीपी आएगा, एसपी कतई ही नहीं आएगा। क्यों सर? क्योंकि एसपी तो सर मेरे मूड पे डिपेंड करता है। मेरा मूड अच्छा तो सेलिंग प्राइस अच्छा, मेरा मूड गंदा तो सेलिंग प्राइस और अच्छा। ठीक है, कोई ग्राहक आ गया, मेरा मूड बिल्कुल अच्छा नहीं है, मैं उसको और महँगा ठोक ठोक के बताऊँगा, समझ रहे हो? साइकोलॉजी समझो यार, ठीक है। तो वही चीज है, प्रॉफिट परसेंटेज का फॉर्मूला क्या है sir? Profit upon CP into hundred. Profit को सीपी से डिवाइड करो इंटू हंड्रेड। सर उधर ही अगर मैं बात करूं लॉस परसेंटेज का क्या फॉर्मूला बनेगा? सर सेम रहेगा, लॉस परसेंटेज का फॉर्मूला सेम रहेगा। Sir loss upon CP into hundred. कहने का मतलब यह है हमेशा कंपैरिजन किसके साथ होगा? सर सीपी के साथ होगा। हमेशा नीचे क्या आएगा सर? डिनोमिनेटर में आएगा सीपी आएगा। क्यों? क्योंकि सीपी इज कांस्टेंट। मैंने लेक्चर के स्टार्टिंग में बताया सीपी जो है वो कांस्टेंट रहती है, सीपी कभी चेंज नहीं होती है, सेलिंग प्राइस मूड पे डिपेंड करता है, तो इसलिए सीपी को ही नीचे रखना है। इसको गांड मार के अपने दिमाग में बिठा लो, याद रखो, ठीक है, क्लियर है? आगे चलें। अब देखना क्वेश्चन क्या आता है पेपर में, अब देखना पेपर में किस तरह के क्वेश्चन आते हैं। मैक्सिमम क्वेश्चन इस तरह के आपको पेपर में देखने को मिलेंगे। आपको मैं बता दूँ इसी तरह का क्वेश्चन आपको दैट क्लास फोर्थ का एग्जाम हुआ था उसमें मिला हुआ। तो क्या करना है सर इस क्वेश्चन में? सर कह रहा है cost price of twelve oranges is equal to the selling price of ten oranges. जो बोल रहा है वो लिखेंगे। कह रहा है ट्वेल्व सीपी जो है वो टेन एसपी के बराबर है। क्या कह रहा है? बारह ऑरेंज का सीपी टेन ऑरेंज के एसपी के बराबर है। टेन ऑरेंज के एसपी, कहने का मतलब क्या है? Twelve into CP is equal to ten into SP. देखो यार अब ना हमने ना इसमें रेशियो निकालनी होती है। सर एसपी इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर आके क्या हो जाएगा सर? उधर आके डिवाइड हो जाएगा। सर ट्वेल्व इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर आके क्या हो जाएगा? डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा sir? CP upon SP, SP इधर आ गया सर, इधर पहले का टेन था सर, ट्वेल्व उधर जा, उधर जाएगा तो नीचे लग जाएगा सर इसके। सर ये आपकी रेशियो है। अगर आपसे पूछे सीपी और एसपी की क्या रेशियो है सर, टू के में काट दो फाइव जार सर, टू के में काट दो six jar. Sir CP upon SP की क्या रेशियो है? फाइव अपॉन सिक्स। क्लियर है? कहने का मतलब ये है कॉस्ट प्राइस पांच रुपए है, सेलिंग प्राइस छह रुपए है, तो प्रॉफिट कितना हो गया?
सर प्रॉफिट हो गया छह माइनस ए पांच, एक रुपया। प्रॉफिट इसका माइनस होगा ना, कितनी की कमाई होगी? छह, पांच रुपए की चीज तुम छह में बेच रहे हो तो कितनी की कमाई होगी? सर एक रुपए की कमाई होगी। तो इसलिए हमारा अब प्रॉफिट परसेंटेज का फॉर्मूला क्या बन जाएगा सर? प्रॉफिट परसेंटेज का भी आपने फॉर्मूला बताया, प्रॉफिट परसेंटेज का formula profit upon CP into hundred. Sir profit हुआ वन रुपीज का, सर सीपी है पांच रुपए into hundred. Sir one upon five into hundred कर दोगे तो ये कितना आ गया sir? Twenty percent is the right one. और मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, परसेंटेज चैप्टर में हमने पढ़ा हुआ है, वन बाय फाइव किसके बराबर होता है सर? ट्वेंटी परसेंट के बराबर होता है। क्लियर है? आगे बढ़े, चलो सर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। ये ना कह रहा है selling price of ten oranges, sir ten into SP जो है cost price of thirteen orange, thirteen into CP है। सर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, SP upon CP is thirteen upon ten. Sir कितने का प्रॉफिट हो गया? सर तीन रुपए का प्रॉफिट हो गया। सर प्रॉफिट परसेंटेज का formula, sir profit upon CP into hundred. Sir profit कितना हुआ? तीन रुपए। सर सीपी कितना है? दस रुपए into hundred. Zero zero cancel. Sir thirty percent is the right one, option number A is the right one. Clear है? आगे बात करें क्वेश्चन नंबर सेवन, ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर सेवन। सर क्या कह रहा है? ट्वेंटी फाइव सीपी किसके बराबर है? ट्वेंटी एसपी के बराबर है। ट्वेंटी फाइव सीपी किसके बराबर है? ट्वेंटी एसपी के बराबर है। सर क्या बन जाएगा? सीपी अपॉन एसपी जो है सर वो ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी फाइव के बराबर है। सर फाइव के टेबल से कट कर दो, सर फाइव के टेबल से कट कर दो, फोर हजार ये फाइव हजार, ठीक है ना। सर कितने का प्रॉफिट हो गया? पहले देखो सर कॉस्ट प्राइस बढ़ा, सेलिंग प्राइस बढ़ा, बताओ सर सेलिंग प्राइस बढ़ा। सर जब सेलिंग प्राइस बढ़ा हो तो हमें गेन होता है, तो लॉस वाले ऑप्शन तो पहले ही कट कर दो। सर ये वाला ऑप्शन कट, सर ये वाला ऑप्शन कट, ठीक है। तो सर कितने का प्रॉफिट हुआ? सर एक रुपए का प्रॉफिट हुआ, one upon CP into hundred. Sir twenty five percent is the right one, option number B is the right one. आगे बात करें क्वेश्चन नंबर एट, ये लो यार।
सर कह रहा है cost price of 40 article, sir 40 CP जो है वो किसके बराबर है? सर 25 एसपी के बराबर है, 25 SP. Sir CP upon SP किसके बराबर हो जाएगा? सर 25 अपॉन 40 के बराबर हो जाएगा। सर 5 डे में 5 हजार, सर 5 डे में 8 हजार, सर 5 अपॉन 8 हो गया। सर प्रॉफिट कितने का हो गया? सर प्रॉफिट 3 रुपए का हो गया। सर 3 अपॉन सीपी, सर सीपी है 5 इंटू 100, इसको कर दो सॉल्व यार। सर 5 वन हजार, ये 20 हजार, सर 20 इंटू 3 होता है that is 60। Sir 60% is the right one, 60% profit is the right one. Clear है? अगला क्वेश्चन आप करोगे? करो यार, कुछ तो मेहनत करो, कुछ तो हाथ चलाओ, कुछ तो दिमाग लगाओ, तभी मजा है। बताओ फिर इसका आंसर जल्दी से, जल्दी से मुझे इसका आंसर कमेंट सेक्शन में चाहिए आप सबके एंड से। वीडियो को पॉज कर लो, बताओ इसका आंसर क्या बनना चाहिए, कैसे सॉल्व किया वो चीज देखिए प्रॉपरली यार, इसके नोट्स बना लो, ये वाला क्वेश्चन आने के चांसेस हाई रहेंगे, ठीक है। बस इधर ही हमारा डैट आज का कंसेप्ट हम इधर ही खत्म करते हैं, मतलब एक तरह से एक दो क्वेश्चन जो बचे ये कंप्लीट करके उसके बाद अगली वीडियो में, ठीक है, जो आने वाली वीडियोस है उसमें हम कंसेप्ट टू और कंसेप्ट समझेंगे और अपने आप को एक तरह से नई नई चीजें बताऊंगा। प्रॉफिट परसेंटेज अगर आपको दी हो तो सीपी कैसे निकालना है, प्रॉफिट लॉस परसेंटेज दी हो तो सीपी कैसे निकालना है, कुछ इस तरह के क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे प्रॉपरली, ठीक है। थर्ड में थोड़ा सा लेवल और इंक्रीज कर देंगे, फिर फोर्थ लेक्चर में हमारा डिस्काउंट स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, सर कह रहा है if the selling price of 10 article 10 SP जो है किसके बराबर है, 11 सीपी के बराबर है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, सर कितने का गेन हो गया, सर 1 का। सर 1 अपॉन 10 इंटू 100 कर दो, खत्म question. Sir answer will be your 10%। आज का लास्ट क्वेश्चन जो कि आपका होमवर्क रहता है, जो मैं आप सबको पता है कि मैं आप सबको एक होमवर्क दिए बिना नहीं जाता हूं, मेरा मन नहीं मानता, मैं चाहता हूं तुम सब भी मेहनत करो, मेहनत क्योंकि तुमने करनी है, तुमने सिलेक्शन पानी है। सिलेक्शन देखो हमारा तो 5% कॉन्ट्रीब्यूशन रहता है, सही बोलूं 5 से भी कम रहता है, बाकी सब तुम्हारा है, बाकी सब तुम पे डिपेंड करता है, तुम उसको कैसे यूटिलाइज करते हो, वो बाकी सब तुम पे डिपेंड करता है, तुम कितनी मेहनत अपने डालते हो। देखो यार पेपर तो हजारों बच्चा देगा, पेपर तो लाखों बच्चा देगा, तो अब यही चीज है उन लाखों में से, उन हजारों में से तुमने टॉप 2-3 थाउजेंड जितनी पोस्ट निकलती है उसमें कैसे आना है, तो वो तुम्हारी मेहनत पे डिपेंड करेगा। तो मेहनत करो फल पाओ, मेहनत करोगे तो फल मिलेगा, ऐसे नहीं मिलेगा भाई मेरे मुन्ना, मेहनत करनी पड़ेगी मुन्ना, ये पेन चलाना पड़ेगा मुन्ना, कॉपी मेंटेन करनी पड़ेगी मुन्ना, रोज के रोज 3-4 घंटे पढ़ना पड़ेगा। तो ये आप पे डिपेंड है, जो ये करेगा वो नौकरी पाएगा, जो मेहनत करेगा वो फल पाएगा। ठीक है, तो गाइस इतना ही रखते हैं आज का वीडियो, मिलेंगे जल्द अपनी नई वीडियो में, तब तक आप सबसे अलविदा। बाकी जाने से पहले आप सबको ये बता दूं, सिंपली अगर आप हमारे साथ ऑफलाइन जुड़ना चाहते हो, आप हमारे गिवन नंबर्स हैं जहां पे आप कॉल कर सकते हो, अपनी बेझिझक कोई भी डाउट्स उनको क्लियर कर सकते हो। हमारे ऑफिस भी विजिट कर सकते हो जो कि कुंजवानी में है, रेड चीफ शोरूम के साथ, जहां पे हमारा प्रॉपरली JKP Constable का एक बैच भी चल रहा है, बिल्कुल Zero Level से, बिल्कुल बेसिक लेवल से आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो। ऑनलाइन के लिए आपको सिंपली ऐप इंस्टॉल करना है, दैट्स IG CLASSES। आप प्लीज यार इंस्टॉल करके ना एक बार 5 स्टार रेटिंग जरूर कर देना अगर आपको हमारी लेक्चर सीरीज अच्छी लग रही है, और एक बार आप कोर्स भी उधर एक तरह से ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस इतना ही रखते हैं वीडियो, मिलेंगे जल्द अपनी नई वीडियो में, तब तक आप सबसे अलविदा, शुभ रात्रि, गुड नाइट।